Hello my dear students, आप सभी का Rudra Nursing Express में हार्दिक स्वागत है। आज का हमारे important topic community health nursing के अंतर्गत आज हम लोग anganwadi centre के बारे में डिस्कशन करेंगे। हम इस विडियो में जानेंगे इसका Introduction, कौन-कौन से Staffs आते हैं, Beneficairies कौन-कौन से होंगे, क्या-क्या ये Services देता है, Anganwadi worker के बारे में जानेंगे। कंप्लीट कॉन्सेप्ट आपको हिंदी प्लस इंग्लिश में समझने को मिलेगा। विडियो को कंप्लीट वॉच किया करें, इससे आपके कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे, इसके बिल्कुल भी ना किया करें। और जो भी व्यूअर्स इस चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं, चैनल को एक बार एनालाइज जरूर करें। यदि मेरे द्वारा बनाए गए कंटेंट आपके लिए helpful होते हैं तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कर लें ताकि आप सभी को हमारे nursing से रिलेटेड विडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। यदि आप इस विडियो का pdf डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर लें, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं Introduction की। तो हार्ट्स ऑफ द icds, याद रखिएगा icds का हृदय किसको कहा जाता है? आंगनवाड़ी को कहा जाता है। क्लियर है? जिन व्यूअर्स ने icds का विडियो नहीं देखा है उसका लिंक मैंने आई बटन पे दे दिया है, आप उसको क्लिक करके ईजिली देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हमारा पॉइंट है, one anganwadi centre covers 400 population in hilly areas while 800 population in plain areas. अगर हम एक anganwadi centre की बात करते हैं तो याद रखिएगा जो हिली एरियाज होते हैं, जो पर्वतीय क्षेत्र होते हैं, यानी कि वहाँ पे 400 की जनसंख्या पर एक anganwadi centre को स्थापित किया जाएगा। ठीक, ऐसे ही अगर हम प्लेन एरिया की बात करते हैं, समतल एरिया की, तो याद रखिएगा एक anganwadi centre कितने को कवर करेगी? 800 पॉपुलेशन को, यानी कि 800 लोगों को कवर करेगी। क्लियर है? चलिए अगला है हमारा point, one mini anganwadi centre covers 150 to 300 population. ठीक है, अगर हम वहीं बात करते हैं मिनी anganwadi centre क्या होता है, याद रखिएगा ये anganwadi centre से छोटा होता है और कितने लोगों को कवर करेगा, 150 से लेके 300 लोगों को ये कवर करता है, राइट। चलिए अब हम बात करते हैं Staffs की, तो कौन-कौन स्टाफ होते हैं। तो सबसे पहला हमारा होगा मेन Anganwadi worker, ठीक है, जिसको हम मुख्य आंगनवाड़ी कार्यकर्ता कहते हैं। और दूसरा कौन होगा, इनकी मदद करने वाले कौन होते हैं, हेल्पर्स, जिनको हम क्या कहेंगे, सहायिका कहते हैं। क्लियर है? चलिए अब हम बात कर लेते हैं Beneficairies की, यानी कि कौन-कौन इसके अंतर्गत लाभार्थी होते हैं, कौन-कौन पात्र होते हैं AWC के अंतर्गत। तो सबसे पहला हमारा है चिल्ड्रन 3 टू 6 ईयर, यानी कि ऐसे बच्चे जो 3 से 6 साल की उम्र के होते हैं वो इसमें शामिल हो सकते हैं। ठीक, दूसरा क्या हमारा, children is less than 3 year, यानी कि ऐसे बच्चे जिनकी उम्र 3 साल से कम होती है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्या हमारा, एडोलसेंट गर्ल, यानी कि किशोरी। ठीक, चलिए अगला हमारा है लाभार्थी women of reproductive age group 15 to 45 और 49 ईयर्स, यानी कि ऐसी महिलाएं जो जनन योग्य हैं, जिनकी उम्र 15 से 45 या 49 साल तक की हैं, वो इसमें शामिल हो सकती हैं। क्लियर है? अगला क्या हमारा, नर्सिंग या लैक्टेटिंग वुमेन, ऐसी महिलाएं जो स्तनपान कराती हैं या अपने बच्चों का पालन पोषण करती हैं, वो इसमें शामिल हो जाती हैं। ठीक, नेक्स्ट क्या हमारा, प्रेग्नेंट वुमेन, यानी कि गर्भवती महिलाएं। क्लियर है?
चलिए बात कर लेते हैं हम लोग Services की, या कौन कौन सी इनकी ड्यूटीज़ होती हैं एक anganwadi centre की, क्या क्या वो उनका फंक्शन होता है, ठीक, कुछ भी कह सकते हैं हम लोग, चाहे Services कह लीजिए आप, चाहे ड्यूटीज़ कह लीजिए, चाहे उसके फंक्शन कह लीजिए। तो सबसे पहला हमारा है सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन प्रोग्राम हो गया, दूसरा हमारा प्री स्कूल एजुकेशन हो जाएगा, इम्यूनाइजेशन हो जाएगा, हेल्थ चेकअप हो जाएगा, ठीक है, रेफरल Services हो जाएगी और हेल्थ एंड न्यूट्रिशन एजुकेशन हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अब हम इनको एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहला हमारा है सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन, ठीक है। तो for children less than six years, pregnant women and lactating women, यानी कि सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन जो होता है, यानी कि पूरक आहार हम किन किन लोगों को देंगे, तो याद रखिए ऐसे बच्चे जिनकी उम्र छः साल से कम होती है, एक गर्भवती महिला होगी और एक हमारी लैक्टेटिंग वुमेन होगी जो बच्चे का बच्चे को स्तनपान कराती है, ठीक है। चलिए अगला क्या हमारा पॉइंट है, गिवन 300 डेज पर ईयर, यानी कि एक साल में कम से कम 300 दिन जो है हमें पूरक आहार देना चाहिए इन लोगों को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा पॉइंट है, हम बात करेंगे अब कैलोरीज, प्रोटीन और उसमें लगने वाली कॉस्ट के, ठीक है। यानी कि जितने भी जो मैंने आपको अभी लाभार्थी बताए हैं, Beneficairies बताए हैं, तो उनको कितनी कैलोरी देनी चाहिए, कितनी प्रोटीन देनी चाहिए और कितनी उसमें लागत लगती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं चिल्ड्रन के, ठीक है। तो चिल्ड्रन में कैलोरी कितनी लगेगी, यानी कितनी उनको एनर्जी की जरूरत पड़ती है, 500 किलो कैलोरी की। वहीं अगर प्रोटीन की बात करते हैं तो 12 से 15 ग्राम प्रोटीन लगती है, ठीक है। कॉस्ट कितनी होगी, कीमत आठ रुपये की लागत लगेगी, ठीक है। वहीं अगर हम बात करते हैं प्रेग्नेंट और नर्सिंग वुमेन की, तो याद रखिएगा कितनी एनर्जी की जरूरत पड़ेगी, 600 किलो कैलोरी की, ठीक है। प्रोटीन कितनी लगती है, 15 से 20 ग्राम। वहीं अगर हम कीमत की बात करते हैं तो साढ़े नौ रुपया लागत लगेगी, ठीक। नेक्स्ट क्या हमारा मेलन्यूरिश चाइल्ड, ठीक है, यानी कि ऐसे बच्चे जो कुपोषित हैं, जिनको संतुलित आहार नहीं मिल पाता है, तो ऐसे बच्चों को ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि 800 किलो कैलोरी की एनर्जी पड़ेगी, ठीक है। वहीं प्रोटीन की 20 से 25 ग्राम और लागत कितनी होगी हमारी, साढ़े बारह रुपये होगी। क्लियर है? चलिए चलिए बात कर लेते हैं हम लोग अब इम्यूनाइजेशन की। तो सबसे पहले इसमें कौन-कौन लाभार्थी शामिल होंगे, चिल्ड्रन होंगे और एक हमारी गर्भवती महिला शामिल होगी, ठीक है। तो बात करते हैं चिल्ड्रन के लिए, तो अगेंस्ट प्रिवेंटेबल डिजीज़, यानी कि बीमारियों की रोकथाम के लिए हम बच्चों को इम्यूनाइजेशन देते हैं, ठीक। वहीं अगर हम प्रेग्नेंट वुमेन की बात करते हैं, अगेंस्ट टिटनेस एंड डिप्थीरिया, ठीक है। तो टिटनेस और डिप्थीरिया जैसी जानलेवा बीमारी से बचाने के लिए प्रेग्नेंट वुमेन को इम्यूनाइजेशन दिया जाता है। क्लियर है? चलिए अगला हमारा फंक्शन है या Services है हेल्थ चेकअप, ठीक है। तो हेल्थ चेकअप में हम लोग क्या क्या करते हैं, सबसे पहला हमारा है एंटीनेटल केयर और पोस्ट नेटल केयर देंगे, ठीक है। दूसरा क्या हमारा पॉइंट है care of children under six year, यानी कि छः साल से कम बच्चे हैं तो उनको हम क्या क्या केयर देते हैं। याद रखिएगा सबसे पहला जो है हम लोग वेट को रिकॉर्ड करेंगे, यानी कि उसका वजन कितना है, उसकी हाइट कितनी है, ठीक है, उसका ग्रोथ मॉनिटरिंग करेंगे साथ में, राइट। चलिए नेक्स्ट क्या हमारा इम्यूनाइजेशन करेंगे, ठीक है।
और डिवॉर्मिंग करेंगे। डिवॉर्मिंग का मतलब क्या है, जो बच्चे होते हैं उनके अक्सर जो है पेट में क्या हो जाते हैं, कृमि हो जाते हैं, कीड़े हो जाते हैं। तो ऐसे में क्या होता है, हम बच्चों को एल्बेंडाजोल देते हैं, ठीक है। तो उससे क्या होता है, जितने भी पेट के जो कीड़े होते हैं वो मर जाते हैं, ठीक। नेक्स्ट क्या हमारा, प्रोफाइलैक्सिस अगेंस्ट एनीमिया, ठीक है। एनीमिया जैसी बीमारी को फैलाव से रोकना। याद रखिएगा प्रोफाइलैक्सिस क्या ही एक मेडिकल टर्म होता है जिसका मतलब क्या है, किसी भी बीमारी को फैलाने से रोकना या उसके फैलाव को रोकना, राइट। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग अगले फंक्शन की, रेफरल Services, ठीक है। तो during the regular health checkup any case of condition और disease requiring immediate medical attention is referred to the hospital और सीएचसी, ठीक। कहना क्या चाहता है, देखिए नियमित स्वास्थ्य जांच के दौरान या किसी ऐसे व्यक्ति को जिसको तत्काल चिकित्सा यानी कि इमीडिएट मेडिकल अटेंशन की ज़रूरत है, तो हम ऐसे पेशेंट को क्या है हॉस्पिटल या सीएचसी में उसको रेफ़र कर देते हैं, ठीक है। यानी कि कोई भी ऐसी कंडीशन जहां पेशेंट की आ, जो है ट्रीटमेंट नहीं हो पा रहा है या वहाँ पर वो सर्विस अवेलेबल नहीं है, तो हम क्या करते हैं, दूसरे हॉस्पिटल या सीएचसी या पीएचसी आपका होता है वहाँ हम उस पेशेंट को रेफ़र कर देंगे। क्लियर है। चलिए अब बात कर लेते हैं हम लोग नेक्स्ट फंक्शन के। तो नेक्स्ट फंक्शन क्या हमारा, प्री स्कूल एजुकेशन या नॉन फॉर्मल एजुकेशन, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इस प्री स्कूल एजुकेशन किनको दिया जाएगा, तो ऐसे बच्चे जिनकी उम्र तीन से छः साल की होती है। क्लियर है। चलिए अब हम देखते हैं कि प्री स्कूल एजुकेशन या नॉन फॉर्मल एजुकेशन किसे कहते हैं। To provide learning space to children before they begin compulsory education at primary school, ठीक है। यानी कहना मतलब क्या है, प्राथमिक विद्यालय में अनिवार्य शिक्षा शुरू करने से पहले बच्चों को सीखने का स्थान प्रदान करना, ठीक। क्या कहलाता है, प्री स्कूल एजुकेशन कहलाता है, ठीक। चलिए इसको सिंपल वर्ड में हम लोग समझते हैं। देखिए कोई अगर बच्चा है हमारा, ठीक, तो उसको हम क्या करेंगे, डायरेक्ट जो है प्राइमरी स्कूल में उसको एडमिट नहीं करेंगे, ठीक है। ऐसा करने से क्या होगा, बच्चा जो है वहाँ पे अनकंफर्टेबल महसूस करेगा, ठीक, उसको दिक्कत होगी, वो वहाँ के एटमॉस्फेयर में नहीं ढल पाएगा। तो उसको क्या करना है, हमें पहले बच्चे को एक Anganwadi centre जैसे एक स्पेस हो जाता है, एक स्थान हो जाता है जहां बच्चा जो है खेल खेल में सीखता है, अन्य बच्चों के साथ में मिलजुल कर रहता है, वो वह सीखता है वहाँ पे कैसे बैठना है, ठीक है, कैसे खेलना खेला जाता है बच्चों के साथ में, ठीक है। तो हर एक चीज़ वहाँ पे जो है उसको बेसिक चीज़ें वहाँ पे सिखाई जाती हैं। कहाँ पे, आपके Anganwadi centre में, ठीक। जब बच्चा ये सब चीज़ें हासिल कर लेता है, महारत हासिल कर लेता है, तब इसके बाद हम लोग क्या है प्राइमरी स्कूल में उसको एडमिट कर सकते हैं। तो ऐसा करने से क्या होगा, बच्चा वहाँ पे उस वातावरण के अकॉर्डिंग अपने आप को ईजिली ढाल लेगा और उसको वहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं होगी। क्लियर है।
चलिए अगला हमारा फंक्शन है हेल्थ एंड न्यूट्रिशनल एजुकेशन, ठीक है। हम किसको आ, जो है स्वास्थ्य और पोषण संबंधित शिक्षा देंगे, तो याद रखिएगा इसके अंदर कौन कौन आ जाएंगे। सबसे पहला हमारा पॉइंट है women of reproductive age group, यानी कि ऐसी महिलाएं जो जनन योग्य हैं, जो प्रेग्नेंट हो सकती हैं, जिनकी उम्र कितनी होगी, पंद्रह से पैंतालीस या उनचास साल तक की महिलाएं इसमें शामिल हैं, ठीक। दूसरा कौन है शामिल हमारा, प्रेग्नेंट वुमेन यानी कि गर्भवती महिलाएं, और लैक्टेटिंग वुमेन यानी कि ऐसी महिलाएं जो स्तनपान करा रही हैं बच्चों को, ठीक है। तो इन जितने भी ये लोग जो शामिल हैं, लाभार्थी जो शामिल हैं, उनको हम क्या देते हैं, हेल्थ और न्यूट्रिशन से संबंधित एजुकेशन देंगे। क्लियर है। चलिए अब हम देखेंगे Anganwadi worker के बारे में, ठीक। तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है works at grass roots level. इसका मतलब क्या है कि ये जो आंगनवाड़ी जो वर्कर्स होती हैं या हेल्पर्स होती हैं, ये ज़मीनी स्तर पर काम करती हैं, ठीक है। दूसरा क्या हमारा, मोस्टली फीमेल, ज़्यादातर इसमें क्या आती हैं, महिलाएं शामिल होंगी, ठीक है। अगला क्या है, ट्रेंड फॉर फोर मंथ, ठीक है, चार महीने की इसमें जो है ट्रेनिंग दी जाती है, ठीक। चलिए नेक्स्ट हमारा पॉइंट है part time worker who is paid with honorarium of rupees forty five hundred per month, mini anganwadi centres is thirty five hundred per month, ठीक है। कहना क्या चाहता है, जो Anganwadi worker होती हैं, सबसे पहले तो ये पार्ट टाइम वर्कर होंगी, ठीक, और उनको मानदेय कितना दिया जाता है, होनोरेरियम का मतलब क्या होता है, मानदेय, यानी कि पैसा कितना मिलता है, तो याद रखिएगा पैंतालीस सौ रुपये प्रति महीना मिलेगा। वहीं अगर मिनी जो छोटा Anganwadi centre है, ठीक है, तो उनको कितना मिलता है, पैंतीस सौ रुपये प्रति महीना मिलेगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट हमारा पॉइंट है Anganwadi हेल्पर्स की अगर हम बात करते हैं तो उनको कितना पेमेंट दिया जाएगा, कितना मानदेय मिलता है, तो याद रखिएगा बाईस सौ पचास रुपये प्रति महीना उनको मानदेय दिया जाता है। क्लियर है। आशा करता हूँ टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। टॉपिक कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताया करें। यदि आपको ये वीडियो पसंद है तो उसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और इस चैनल या वीडियो से रिलेटेड या कोई आपका टॉपिक हो तो उसे comment box में ज़रूर लिखें, उसका आंसर देने में मुझे खुशी मिलेगी। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Take care and bye bye. Thank you so much.